दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक परीक्षा पेपर, विषय खेल एवं शारीरिक शिक्षा, साथ में इसी वीडियो में आप सभी को पर्यावरण का पेपर भी देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को आप सभी लोग अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर कर दीजिए। सबसे पहले देखेंगे पीवी कोड का प्रश्न पत्र है। अगर आपके विद्यालय में इस कोड का प्रश्न पत्र आता है तो सेम ऐसा ही आएगा, वरना आप इसे मॉडल पेपर की तरह यूज करेंगे। इन सभी प्रश्नों को तैयार करके जाएंगे तो आपका पेपर अच्छा होगा। आइए शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन दिया गया है बच्चों, क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? पहला प्रश्न है। सभी प्रश्न इसमें अनिवार्य हैं, कोई भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है। दूसरा प्रश्न बच्चों पूछा जाएगा, खेलों का महत्व क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप याद कर लें। हॉकी में कितने कितने खिलाड़ी होते हैं? योग क्या है? दूषित जल से होने वाले रोगों के नाम लिखिए। स्वच्छता से क्या लाभ है? शारीरिक शिक्षा का महत्व लिखो। स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना रक्त होता है? नौ नंबर क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण क्या है? और दसवां प्रश्न दिया गया है, प्रसिद्ध महिला खिलाड़ियों के नाम लिखो। तो ये दस प्रश्न हैं और दसों प्रश्न के आपको उत्तर देना है। और ये प्रश्न पत्र आपका पचास अंक का है, तो दस प्रश्न आपके पाँच न, पाँच नंबर के हो जाएंगे। आइए इसके बाद हल करते हैं हमारा पर्यावरण पेपर। तो इसमें आपको ढाई घंटे का टाइम मिलेगा और पूर्णांक आपका पचास का रहेगा। पहला प्रश्न दिया गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो इसमें का प्रश्न दिया गया है कि भारत की जल नीति वर्ष में बनाई गई थी। तो भारत में पहली जल नीति उन्नीस सौ सत्तासी में बनाई गई थी। इसमें आप भर लीजिए उन्नीस सौ सत्तासी। खा वाला है, दूषित जल से रोग हो जाता है, तो दूषित जल से हैजा नामक रोग होता है, यहाँ पे हैजा आपको भरना है। गा वाला है, भूकंप एक आपदा है, तो ये प्राकृतिक आपदा है। कैसी आपदा है? प्राकृतिक। तो यहाँ पे आप प्राकृतिक आपदा लिख देंगे। दो नंबर क्वेश्चन है कि निम्न के संक्षिप्त में उत्तर दीजिए। तो का प्रश्न दिया गया है, प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखिए। तो कम से कम दो आपदाएं लिख दीजिए, जैसे बाढ़ है, सूखा है, भूकंप है, सुनामी है, ये प्राकृतिक आपदाएं। मानवीय आपदाओं में जैसे आग का लगना या फिर महामारी का चलना, तो ये सभी प्राकृतिक मानव निर्मित आपदाएं हो जाती हैं। और गा प्रश्न दिया गया है, क्या जल स्तर घटता जा रहा है? तो इसका सही आंसर है हाँ, जल स्तर घटता जा रहा है। आने वाले समय में जो जल स्तर है नीचे जा रहा है, घटता जा रहा है। वायु प्रदूषण के कारण लिखो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन है, ध्वनि प्रदूषण कैसे होता है?
ये लिखना है। चौथा प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधन कौन कौन से हैं, जल का संचयन क्यों आवश्यक है। और छठा क्वेश्चन दिया गया है, पर्यावरण पर प्रदूषण का क्या प्रभाव पड़ता है। तो ये बच्चों है आपका पर्यावरण का पेपर। इसके पहले हमने आपको खेल एवं शारीरिक शिक्षा का पेपर दिखाया। तो अगर आप इसको एक मॉडल पेपर की तैयार तरह तैयार करते हैं तो ये मान के चलिए आपके पेपर में बहुत अच्छे अंक आएंगे और आप लोग जो है इसको तैयार करके अवश्य जाएं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।